संयुक्त राष्ट्र का अनुमान है कि पोलैंड पहुंचने वाले शरणार्थियों की संख्या दस लाख से अधिक होगी और यूक्रेन से लगभग 40 लाख लोगों को भागना पड़ा है। लेकिन विदेशों में पहले से बसे यूक्रेन के कई लोग इस इरादे से वापसी कर रहे हैं कि वो रूस से लड़कर अपने देश को बचाएंगे। पोलैंड-यूक्रेन सीमा से बीबीसी संवाददाता मुराद शिशानी की ये रिपोर्ट।
इस सीमा से होते हुए लोगों का यूक्रेन से पोलैंड की ओर जाना हर घंटे बढ़ रहा है, लेकिन ये यूक्रेनी युवा अपने देश के लिए लड़ने की खातिर दूसरी दिशा में जा रहे हैं।
वो हमारे देश से और जमीन हथियाना चाहते हैं। हम अपने देश, अपनी जमीन, अपने परिवार और अपने बच्चों की रक्षा करेंगे।
मार्क और मैक्स डेनमार्क से आए हैं। उनकी योजना बॉर्डर के रास्ते पैदल यूक्रेन में दाखिल होने की है। ये दोनों विदेशों में बसे उन तमाम यूक्रेनी लोगों की तरह हैं जो अपने देश पर रूसी आक्रमण के खिलाफ लड़ना चाहते हैं।
Are you joining the army?
क्या आप सेना में शामिल होने जा रहे हैं या फिर आपका कोई अपना ग्रुप है?
Civilian groups.
शायद ग्रुप या शायद सेना, हम देखेंगे।
And how you want to get who will train you there?
वहां आपको ट्रेनिंग कौन देगा?
मैं यूक्रेनी सेना में था, मुझे पता है कैसे शूट करना है।
पोलैंड से लगी सीमा पर मौजूद और भी लोग अलग-अलग तरीके से मदद करने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे रोमन ने हमें बताया कि यूक्रेनी महिलाओं और बच्चों की सुरक्षा करना उनकी प्राथमिकता है, ताकि देश में लड़ रहे पुरुष बिना चिंता से लड़ सकें। जंग की हमेशा एक कड़वी कीमत चुकानी होती है और ऐसा लग रहा है कि यूक्रेनी लोग, चाहे वो शरणार्थी हो या फिर लड़ाके, इस कीमत को चुकाने के लिए मजबूर हैं।